नमस्कार। तो आज थी इस साल की आखिरी एक्सपायरी और निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों की एक्सपायरी आज थी और इस साल की आखिरी एक्सपायरी होने के बाद अब जो एक्सपायरी आएगी वो अगले साल आएगी, एक साल के बाद, यानी एक साल कुछ ही दिनों में आने वाली है। तो आज लगा था कि कुछ धमाका होगा और बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पिछले कुछ दिनों से आप देखेंगे तो मार्केट बहुत ट्रैप करने वाला हो गया है, मार्केट काफ़ी दिनों से ट्रैप कर रहा है और मार्केट में एंट्री लेने का टाइम ही नहीं मिल रहा है। जब आपको लग रहा है कि यार 400 पॉइंट मार्केट प्लस है, कब एंट्री लेनी चाहिए, मैं तो नहीं ले पा रहा हूँ। ऐसा नहीं है, आप ये मत सोचिए कि मैंने कोई नहीं ले पा रहा है, क्योंकि ऐसा मार्केट है वो अप है तो अप ही है, फिर नीचे आने का नाम नहीं ले रहा और नीचे जब आ रहा है तो आप तब तक डीके हो जाता है। तो बहुत सारा इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसलिए कम पॉइंट पर मैं जब से मैंने निकलने की कोशिश की है ना, मैं बहुत लॉस किया मैंने OPTION TRADING में, बट जब से मैंने कम पॉइंट में निकलने की कोशिश किया, बड़ा क्वांटिटी लो और छोटे पॉइंट में निकलो, तब से मैं सेफ जा रहा हूँ और अच्छा जा रहा है। तो मैं आपको भी यही सजेस्ट करूँगा कि आप भी मार्केट में जो पहले से न्यूज़ सुन के आ रहे हो, वो न्यूज़ सुन के मत आओ कि कल ये होने वाला परसों वो होने वाला, वो सारा टाइम जा चुका है। एट द टाइम मार्केट में जो मूवमेंट है आपको वही कैच करना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपको लॉस हो सकता है, जैसे ज़्यादातर लोग को होता है। प्रीमियम डीके तो बहुत तेज़ी से हो रहा है आजकल। तो आज मैं आपको अपना ट्रेड दिखा देता हूँ सीधा सीधा सा जो मैं कर रहा हूँ। ये देखिए, आज मुझे एकदम भी मार्केट में ट्रेड नहीं मिला। कल भी मैंने ट्रेड नहीं, कल तो ट्रेड लिया ही नहीं मैंने पूरे दिन, एकदम मार्केट ट्रैप कर रहा था हर जगह। तो जब आपको लगे कि ट्रेड नहीं है तो ट्रेड मत लीजिए। ये सब चीज़ मैं अपने एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ और मैंने बहुत लॉस किया है, उसके बाद ये सब चीज़ें मैंने सीखी है। तो बता रहा हूँ कि जब आपको लगे ट्रेड नहीं तो मत लीजिए, वो दिन छोड़ दीजिए। आज भी ऐसा ही दिन था। कल बहुत सारे यूट्यूब, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ आए कि ये ऐसा होगा वैसा होगा, बट जब मैं मार्केट देखने बैठा तो हर जगह लग रहा था बस ट्रैप है, बस ट्रैप है, और वही हो रहा था, प्रीमियम डीके हो रहा था और कुछ भी नहीं हो रहा था, इसलिए मैंने एंट्री नहीं ली। फिर मुझे थोड़ा काम भी आ गया तो उसमें बिजी हो गया, बट बाद में मैंने एंट्री एक ली। जैसा कि मैं जानता हूँ, आप लोग जानते हैं मैं छोटे कैपिटल के साथ ट्रेड करता हूँ, तो छोटे कैपिटल के साथ मैं ट्रेड कर रहा हूँ आजकल। तो थोड़ा कैपिटल अभी मैंने बल्कि बढ़ाया है, अग-, अगर अभी आप देखोगे तो मैं चार पाँच हज़ार के कैपिटल में अब ट्रेड करने लगा हूँ। पहले मैं हज़ार रुपये से शुरू किया था, दो हज़ार तक करने लगा था, मेरा कैपिटल धीरे धीरे इंप्रूव हुआ, तो वैसे वैसे मैंने अपना बजट बढ़ा दिया। लेकिन एक स्ट्रैटेजी मैंने अभी भी पकड़ के रखी है कि कम पॉइंट में निकल जाना। जैसे आप देखिए सुबह, अ, आप देखेंगे तो तीन बजे मैंने एंट्री ली है, दिन में पहला एंट्री मेरा तीन बजे है, और एक रुपये अस्सी पैसे में मैंने कौन सा स्ट्राइक प्राइस लिया है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये अड़तालीस हज़ार चार सौ का पुट मैंने लिया, बैंक निफ्टी में मैंने लिया। ठीक है, एक चीज़ जो मैं करता हूँ, मैं आपको सिखा नहीं रहा हूँ, मैं, मैं जो करता हूँ वो बता रहा हूँ कि जब मार्केट तीन बजे के आसपास आता है तो मैं कोशिश करता हूँ एट द मनी वाला स्ट्राइक प्राइस ऐड करूँ, और वो जब नीचे जाता है ना तो बहुत फास्ट मूवमेंट के साथ ऊपर भी आता है। उस समय चार्ट वार्ट देखने की भी ज़रूरत इतनी नहीं पड़ती, क्योंकि वो नीचे जाएगा फटाक से ऊपर आएगा, उतने में आपको बुक करना ही है। तो यही हो रहा था। तो मैंने एक रुपये अस्सी पैसे पे लिया, पचास पॉइंट वहाँ पे पॉइंट फाइव परसेंट बुक किया, क्योंकि एट द मनी था। एट द मनी और इन द मनी, इन दोनों में ही आपको जाना है।
देखिए दो रुपये तीस पैसे मैंने बुक किया, नौ सौ क्वान्टिटी, लगभग साढ़े चार सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ। कैपिटल कितना लगा अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो दो हज़ार से भी कम का कैपिटल लगा है इसमें और लगभग साढ़े चार सौ का प्रॉफिट है, ठीक है। फिर मैंने इस स्ट्राइक प्राइस को हटा दिया, तुरंत स्ट्राइक प्राइस को सामने से डिलीट कर दिया कीजिए, बट मैं तो ऐसे ही करता हूँ, आप, आपका मन जैसा है वैसे करिए, क्योंकि वो सामने रहेगा तो आपको लगेगा फिर से उसमें एंट्री लो, वो कम हो गया, कम होने का मतलब वो नीचे जा रहा है, ठीक है, तो उस पर नहीं जाना। फिर मैंने दूसरी स्ट्राइक प्राइस में एंट्री ली, देखिए अड़तालीस हज़ार पाँच सौ को मैंने ऐड किया और वो एंट्री जो मेरी बनी है अगर आप देखेंगे तो तीन बज के पंद्रह मिनट, चौदह मिनट बाद ये एक रुपये अस्सी पैसे में मैंने लिया, ठीक है। ये था दस रुपये पे, तीन बजे ये दस रुपये पे था, बारह रुपये, पंद्रह रुपये, दस रुपये में चल रहा था ये, एक रुपये अस्सी पैसे पे आया। बहुत फास्ट तरीके से आता है ये, जो इन द मनी हो जाता है, ये इन द मनी था, सोचिए ये इन द मनी इतना सस्ता मिल रहा था आपको, ये इन द मनी वाला ये आपको एक रुपये अस्सी पैसे में मिला। तो इतना फास्ट मूवमेंट होता है, इसके लिए आपको बहुत दिन भर वेट करना पड़ता है। तो ये फास्ट मूवमेंट था, तो ये एक रुपये अस्सी क्या एक रुपये तीस पैंतीस पैसा तीस पैसा भी चला गया था। मैंने एक रुपये अस्सी पैसे उसको लगा के रखा था, नौ सौ क्वान्टिटी मैंने ली, चूँकि मेरा कैपिटल कम है तो उस हिसाब से मैं ट्रेड करता हूँ। और ये जब लेने के बाद एक रुपये तीस पैसे चला गया तो थोड़ा सा मुझे डर लगा, लेकिन मैं जहाँ जितने दिनों से ट्रेड कर रहा हूँ मुझे कॉन्फिडेंस था कि इन द मनी वाला वापस हो जाता है। ये वापस से चार रुपये गया फास्ट मूवमेंट में ही, लेकिन कुछ देर तक वो एक तीस एक पैंतीस के बीच में था। जब इन द मनी हो जाता तो डरने की इतनी ज़रूरत नहीं होती, बट क्योंकि अब मेरा कैपिटल कम है तो मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था, मैं बहुत लॉस कर चुका हूँ, इसलिए मैं दो रुपये पे मैंने इसको लगा दिया था कि आएगा तो निकाल देंगे, तो वो निकल गया, ठीक है। बट मैं भी अभी लर्निंग फेज़ में हूँ, बहुत सारा चीज़ सीख रहा हूँ, बट अब मैं इतना समझ गया हूँ कि जितने कम पॉइंट में आप निकल जाओ उतना सेफ हो। तो टोटल आप देखेंगे, ठीक है, मेरा कैपिटल तो दो हज़ार से कम लगा ही लगा, और थोड़ा सा मैं होल्ड करता तो शायद मेरा प्रॉफिट बहुत अच्छा हो जाता, कैपिटल के हिसाब से फिफ्टी परसेंट या उससे ज़्यादा हो जाता, बट कोई बात नहीं। आप मेरा प्रॉफिट देखेंगे तो लगभग छः सौ तीस रुपये का मेरा प्रॉफिट है। तो छः सौ तीस रुपये जहाँ आज बहुत सारे लोगों को लॉस हुआ होगा, मैं गारंटी लिख के दे रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को लॉस हुआ होगा, वहाँ मैं ग्रीन में हूँ और काफ़ी दिनों से मैं ग्रीन में चल रहा हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और मेरा जो ट्रेडिंग का तरीका है वो आप मत अपनाइए, वो मेरा है, मैं सिर्फ दिखा रहा हूँ कि कैसे कर सकते हैं हम लोग और क्या-क्या Risk है इसमें, प्रीमियम डीके और क्या-क्या चीज़ें होती है, तो वो सब देखिए आप। तो थैंक यू वेरी मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए, और वीडियो अच्छा लगा तो उसको आगे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।